हेलो एन वल्कम बैक आप सभी का आप ही के अपने चैनल पे एजेस टूटोरियल पे और आज का टॉपिक हमारा डी एस पी रिलेटेट क्या है लीनर कॉन्वोलूशन ठीक है तो इसको स्टार्ट करने से पहले कुछ बात एक बात सिर्फ क्या कि लोग जो जैसे कि मैंने पहले क कुछ नया आ रहा है जो कि आपको बहुत हेल्प करने वाला आपके मार्क्स इंक्रीज करने में तो यह आपको हेल्प करेगा ठीक है वीडियो तो उसका भी अपडेट आपको मिलता रहेगा इसलिए प्लीज सब्सक्राइब करो और कोई पेड चैनल भी नहीं जिसके लिए पैसे बढ़ के वीडियो देखने पड़ेंगे ठीक है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब करो चलो ठीक है तो आगे बढ़ते देखते क्या है लीनियर कॉन्वलूशन जो नाम दिख रहे हो किस तरीके से क्या होने वाला है तो इसको सॉल करने के लिए तीन मेथड है एक है सब्सक्राइब करने वाले तो पहले हम लेको मार्क्स देखना पड़ेगा कितने मार्क्स के लिए अगर यह फोर या उससे मिनिममम या फाय मार्क्स के लिए तो यह मेथड यूज करना ठीक है और अगर कुस्टन में लिख दिया होगा टाइम डॉमेन या मैट्रिक्स तो question is find linear convolution for the sequence and this is the given sequence ठीक है तो यह इतना question है और कोई method दिया नहीं क्या करना है और यह 4 marks के लिए तो हम लोग क्या करेंगे tabular से करेंगे ठीक है तो पहला step हमेशा क्या करना है अगर starting position नहीं दिया कि sequence कहां से start हो रहा है तो हमने क्या जैसे कि मैंने बता चुका basics में कि this is the starting position ठीक है जो भी पहला पहला signal रहेगा वह starting position रहेगा अब आते convolution तो formula कह है y of n is equal to x1 of n into convolution of x2 of n ठीक है यह multiplication नहीं है यह convolution का सहने convolution का ठीक है तो this is the formula after this what to do तो हमको क्या करना यह जो answer आने वाला है ना इसका length मत पता नहीं तो इसका length find करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा कि this length is equal to length of x1 plus length of x2 minus 1 ठीक है तो यह formula है तो आप डरना मत किया इसका अगर 4 length और इसका 2 है तो कुछ करना पड़ेगा टाबलो method पर कुछ नहीं करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा दोनों का length देखना पड़ेगा अगर 2 रहता तो 4 plus 2 होता लेकिन यहां पे दोनों 4 है तो 4 plus 4 ठीक है जरूरी नहीं कि उसका length कितना होना 7 यह हम लोगों पता चल गया ठीक है तो अब tabular तो मैं पहले भी सिखा चुका अभी भी देख लेते हम लोग किस तरीके से करेंगे तो यह तो बना दिया अब हम क्या करेंगे एक मिन दूसरा यूस कर लेते हैं तो एक्स वन ओफ एन जो है हम लोग horizontally लिखते हैं और एक्स टू ओफ एन जो है हम लोग vertically लिख लेंगे तो values फिल करो 1234 and this is 1212 yes ठीक है तो आप लोग को दीख रहा है यहां से मैंने values बहर दी है अब क्या करना है multiplication तो 1 into 1 1 1 to the 2 1 3 is the 3 1 4 is the 4 similarly 2 1 the 2 4 6 8 इसी तरीके से सब का value आएगा तो आप फिल करते जाओ कि ठीक है इस तरीके से value अब मैंने क्या कहा था कि diagonal बना लेना है ठीक है पैंसे से बना लेना exam में ताकि आपको कोई confusion ना हो ठीक है नहीं तो आपको कोई confusion हो जाएगी अब आते हैं y of n क्या आने वाला हमारा ठीक है what will be the answer so one चाहिए डागनली बना के फिर क्या करना एंड करना है तो टो प्लस तो फोर अइंड इस इस 58 अफ्टर इस इस 14 अड करने के बाद और फिर यह एड करने के बाद हमको इलागा 15 अफ्टर इस 10 लास्ट वाला इस तो देखो यह answer में लिए y of n और इसका starting position हमेशा देना है क्योंकि यह दोनों का starting position first वाला था तो इसका भी first वाला रहेगा तो कुछ इस तरीके से tabular method का use करके हम लोग क्या solve करने वाले linear convolution तो देखा दोस्तों कितना simple है tabular method में हमको solve करना यह ठीक है तो अगर 4 marks के लिए आया 4 से 5 तब यह use करना और mention ना किया हो कोई method तब ही use करना तो thank you so much guys मेरा video देखने के लिए please अच्छा एक काम करो तीन अच्छे काम मेरे channel के लिए जो की है पहला काम वीडियो को like करो ज्यादा से ज्यादा ठीक है फिर share करो उनके साथ जिनको नहीं आ रहा है और ठीक है और अपने दोस्तों के साथ भी share करो जिनको एक्जाम में यह help करेगा और और एक चीज करो क्या में subscribe करो ठीक है तो और भी videos आने वाले है मेरे channel पे जै अगले वीडियो में आपके टॉपिक के साथ